नमस्कार दोस्तों, जय Chhathi Maiya. अब मैं जय Chhathi Maiya इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि पिछले दिनों जो है Chhath Puja थी और उसमें एक होनहार और बहादुर महिला का वीडियो वायरल हुआ। जी हां, मैं वही सांप वाले वीडियो की बात कर रहा हूं जिसमें पानी से एक सांप जाता हुआ दिखाई दिया था और एक महिला जो कि Chhath Puja कर रही थी वह बिल्कुल भी निडर और बिल्कुल भी साहसी तरीके से उस सांप के बाजू में खड़ी रही और अपने हाथों से उसे भगा दिया और लोगों ने उसे बहुत ही ज्यादा उत्साहवर्धन किया और बहुत ज्यादा बधाई दी और उनकी सराहना की। लेकिन आपको बता दूं, धर्म अपनी जगह है और जान अपनी जगह है। यह मैं क्यों कह रहा हूं, पहले तो वो वीडियो देख लीजिए। आप ये वीडियो देख रहे होंगे, इस वीडियो में आपको एक साहसी महिला दिखाई दे रही है जिसके बाजू से सांप जा रहा है, लेकिन वह बिल्कुल भी डर नहीं रही है और वह अपना साहस का परिचय देते हुए उस सांप को अपने हाथों से जाने का आदेश देती है और सांप उनका आदेश मानते हुए चला जाता है। वाह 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 वाह, उस सांप को आदेश देके सांप को जाने के लिए कह दिया और सांप चला गया। सांप भी बड़ा आज्ञाकारी था, जो महिला का आदेश मानते हुए जी गुरु मैया कह के वो चला गया और उन्हें Chhath Puja की बधाई भी दी। वाह वाह। अब हम एक इसी सांप का एक अलग एंगल देखते हैं जिसे सीढ़ियों में किसी दूसरे कैमरे से शूट किया गया है। आप देख सकते हैं, क्या ये आपको देखने से सांप पिटपिटिया सांप दिख रहा है? क्या ये आपको कोई पनियल सांप दिख रहा है जो काटता नहीं है, जो आपके हाथों को सहलाता हुआ गुदगुदी गुदाता हुआ निकल जाता है? क्या आपको ये देखने से जहरीला नहीं दिख रहा है? तो आपको मैं बता दूं, इस सांप का जो है कंफर्म हो गया है, इस सांप का नाम है banded krait. ये banded krait एक जहरीला सांप है। आप सोचते हो कि सबसे जहरीला सांप कोबरा होता है, किंग कोबरा होता है, तो आपको बता दूं यह सांप जो है कोबरा से भी छह गुना ज्यादा जहरीला है। जी हाँ, छह गुना ज्यादा जहरीला। अब क्यों, चलिए इस सांप की खूबियां देखते हैं।
Chhath Puja वाले वायरल वीडियो में महिला के बाजू में दिख रहा सांप banded krait है और यह कंफर्म कर लिया गया है। banded krait को हिंदी में धारीदार करैत भी कहा जाता है। यह बहुत जहरीला होता है। यह भारतीय उपमहाद्वीप से लेके दक्षिण पूर्व एशिया और दक्षिणी चीन तक पाया जाता है। इसके शरीर पर पीले, क्रीम और काले रंग की धारियां होती हैं। वैसे तो यह सांप स्वभाव से शर्मीला होता है और जल्दी नहीं काटता, लेकिन इसके काटने से मच्छर के काटने जैसा निशान पड़ता है। इसके काटने के बाद पेट में जलन, आंखों में भारीपन और धुंधला दिखने जैसे लक्षण पाए जाते हैं। इसके जहर में न्यूरोटॉक्सिन होता है और इसके काटने से धीरे-धीरे खून का थक्का बनने लगता है। इस सांप का जहर बहुत ही खतरनाक और जानलेवा होता है। और आपको एक खास बात बता दें, इस सांप के जहर का कोई एंटी स्नेक वेनम भी नहीं बन पाया है।
अगर आप गूगल में सर्च करेंगे तो पाएंगे कि यह बैंडेड करैत सांप जो है कोबरा और किंग कोबरा से छः गुना ज़्यादा जहरीला होता है। मतलब आप ये मानते होंगे कि कोबरा जहरीला होता है तो आप गलत हैं। करैत, कॉमन करैत और बैंडेड करैत ये सब कोबरा से कहीं ज़्यादा जहरीले होते हैं। एक बार काट लें तो अस्पताल पहुंचने लायक भी नहीं रहेंगे और अस्पताल पहुंचने में ज़रा सी भी देरी हो गई तो जान का जोखिम है। सबसे बड़ी बात यह है कि यह सांप पूरे उत्तर भारत में पाया जाता है और पूरे उत्तर भारत में यह सांप कहीं भी मिल सकता है। इसकी पहचान आपको बता दें, इसमें धारियां होती हैं। धारियां सफ़ेद कलर की, पीले कलर की हो सकती हैं, क्रीम कलर की भी हो सकती हैं। इसीलिए जब ये सांप दिख जाए तो इससे दूरी बनाए रखें और तुरंत किसी सर्प विशेषज्ञ को बुलाएं या फिर सौ नंबर पे कॉल करें।
तो दोस्तों, यह जानकारी और यह वीडियो आपको कैसा लगा और आपको इससे क्या अवेयरनेस मिली, ये हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। केयर करना, सावधान रहना, सतर्क रहना। धन्यवाद।